आज की जो साधना है आज की साधना है ब्लड प्रेशर की बीपी के तो कि आज खली ये बिमारी इतनी जादा बढ़ चुकी है कि इसको बिमारी नहीं महामारी ही गएंगे किसी का लो है तो किसी का हाई है पहले जमाने में ब्लड प्रेशर किसी किसी को होता था या एक कुमर के बाद ही होता था लेकिन आज कर देखो तो ये कम उमर वालों को भी है बच्चों को भी है जवान को भी है बलकि जवानों को ज़्यादा रहता है आज कर पहले तो जवानी मस-त रहते हैं आजकल लोन दब पूँचा जायर क्या है । तो सब का ज्यादार तर खाई ही रहेगा, क्योंकि एक तो रह नहीं सेन आजकल ऐसा हो गया है, लाइफ़स्टायल इतने क्वाब हो चुपी है, खाना पिना, वह भी सब ख्राब हो चुका है, ना सोने का समय है ना जागने का समय है और जीवन में competition भी इतना जादा बढ़ चुका है तो एक tension से व्यक्ति निकलता है तो दूसरी, दूसरी से निकलता है तो तीसरी life में, सोच में, विचार में, काने पीने में, हर एक चीज में कहा जाएगी pollution है, व्यक्ति बचे तो कहां से बच्चे और जब बच्चेगा नहीं तो उसका असर उसके शरीर पर पढ़ेगा ही और सबसे पहला असर ब्लड फ्रेशर पर ही पढ़ता है बाक्य बिमारियां भी शरीर में होती हैं लेकिन क्योंके ब्लड ही हमारे शरीर में ज़्यादा है और यही सभी अमwareे अंगूं व् blood pressure पर ही पड़ता है और जब हम विसकी सरव थ्यान नहीं देते हैं, तब जाकर के हमारे और अंगों पर, अपरते अंगों पर, हमारे और ओरर्गंस पर असर पड़ता है. जीवन में जो हमारा lifestyle है या कहा जाए कि हम जीवन जी रहे हैं. अगर हर एक चीज में हम बैलेंसिंग रखें, संतुलन रखें तो हमें कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं आती ना हमें समाजिक आती है, ना हमें आर्थिक आती है और ना हमें शरीर की आती है, ना हमें मन की आती है, ना विचारो की आती है लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लिम यही है कि हम बैलेंसिंग संतुलन नहीं रख पाते हैं जिधर की तरफ मन जुग गया तो उधर की तरफ डोल जाते हैं अब वही हमारी बेमारी और परिशानियों का कारण बनता है अगर इस प्रकृति के नियमों की हम अवमानना करते हैं या इनका हम उलंगन करते हैं तो देखें कि कर तो हम प्रकृति के नियमों का उलंगन रहे हैं लेकिन उसका असर हमारे जीवन पर पड़ता है क्योंकि जो हमारे प्रकरती में है वो ही हमारे इस शरीर के अंदर है जैसे प्रकरती में बैलेंसिंग चाहिए वैसे ही हमारे शरीर में हर एक चीज को बैलेंसिंग चाहिए जैसे हवा चलती है अगर वो नॉर्मल बैलेंस हवा चल रही है तो अच्छी लगती है जीवन देती है लेकिन अगर वो अपने एक बैलेंस से कम हो जाए तो नुकसान पहुचाती है और एक बैलेंसिंग से जादा हो जाए तो भी नुकसान पहुचाती है तो भी आंधी पाना गया और जितने उसकी संतुलंता बिगड़ती है उतना ही ज्यादा नुकसान पहुचाती है ऐसे ही पानी बहता है अपने जो उसका मापदंड है उसी रूप में बहे तो अच्छा लगता है जीवन देता है लेकिन अगर कम हो जाए तो भी नुकसान देता है और ज्याद अपने है सब कुछ बैलन्स पनाया है बारिश कम होती है तो अकाल है और ज्यादा हो गई तो बार है लेकिन अगर बैलन्स चल रही है तो जीवन देती है ऐसे ही हमारे शरीर में है और हमारे शादीर में चाहिए वो blood है, चाहिए हमारे और organs से निक्रे वे chemicals हैं या कोई भी चीज है वो अगर अगर अब एक balance में एक इस्टित मापदन्ड में कार्य कर रहे हैं तो हम अपने आपको हर इस्थिती में स्वस्त महसूस करते हैं तरुताजा महसूस करते हैं इस हूरती महसूस करते हैं एक ताजी शान्ती महसूस करते हैं लेकिन अगर इसमें कमी आ जाती है या इसमें अती हो जाती है ज्यादा हो ज जैसे आप देखो कि आपको कहीं कोई कस्ट है कहीं कोई परेशानी है तो आप क्या करते हो लैब में जाकर करके टेस्ट कराते हो टेस्ट कराते हो टेस्ट की रिपोर्ट क्या आती है वहाँ पर मिनिममम और मैक्सिमम लिखा होता न कि इसी के बीच में आपका होना चाहिए अगर जादा है या कम है उसको एक उसी ही माब गंड में लाने के लिए, फिर दुवारा टेस्ट कराते हो तो क्या है उसी की ही रेशो में अगर वो चीज आ गई है तो आप ठीक हो, अगर रेशो में नहीं आ रही है तो फिर आपकी दवाई continue रहती है, कोई चीज सी भी आप ब जिस औरगन में, जिस आपके पार्ट में बिमारी हो रही है, उसकी चीज वो बैलेंसिंग में नॉर्मल है या नहीं है, नॉर्मल है तो फिर कोई और चीज देखी जाती है, किस वज़े से प्राब्लम आपको आ रही है, कहने का मारतात पर रही है कि प्रकरती है, या जीव ह या इनसान है जो भी है हर जग है हमें उसके उपर वाले के नियमों के अनुसार ही चलना पड़ता है क्योंकि जो हमारे बॉड़ी में बैलेंसिंग का रेश्यो जो बनाया है वो उपर वाले ने बनाया है हमने इंसान ने ने उसको इंसान तो क्या करता है बस उस रेशो को ढूंडता है बताता है कि हां साइंटिस्ट क्या करते हैं उसको ढूंडते हैं कि हां ये इतने उसमें चले तो नॉर्मल है इससे जादा हो गई इसी पर हो सर्वे करते हैं इसी पर ही इतना वो खर्चा करते है और मेहनत करते हैं लेकिन असली बनाने वाला वो मशीन बनाने वाला तो वो उपर बैठा है असली मशीन तो उसी नहीं बनाई है और उसी ने इसका एक माबदन दिरधारित किया है तो इंसान जो दवाई बना रहा है और वो जो उपर वाला दवाई बना रहा है दोनों के दव परवाला ही कर सकता है। इंसान कितना भी तरकी कर ले कितना भी ढून ले। लेकिन फिर भी देखो कि समय के साथ साथ जो इंसान के बनाएवे ढूंडे वे तरीके हैं उनमें चेंजिस होते चले जाते हैं। कुछ बदलता चला जाता है इंसान का बनाया हुआ। लेकिन उपर वाले का बनाया हुआ कुछ नहीं बदलता। जब यह धरती शुरू ही थी तब भी इंसान का दिल यहीं था। सारे ओर्गन्स वहीं थे वैसे ही धड़कते थे उसी रेशों से और आज 21 सदी में पहुंच ग लेकिन इश्वर जो इंसान अपनी मशीने बनाता है वो बदलता चला जाता है लेकिन इश्वर ने जो मशीन बनाई है वो ऐसी शुरू में ही इतनी तरक्की से बनाई है कि उसमें आज तक भी कोई बदलाव नहीं है लेकिन उसको बिमार क्या है हम बनाते हैं उस रेशों को हम बिगारते ह ہیں अपने life style से अपने खाने पीने से अपने सोच से अपने विचार से अपने completion से लेकिन आजकल का जो माहौल चल रहा है उस माहौल में आप से हम अगर ये कहें कि is हम अज करो या आप ये मत खाओ वो मत खाओ तो आप कितने दिन दो दिन, चार दिन, हफ़ता, महिना, दो महिना, साल बर लेकिन अंटिमेटली क्या होगा? क्योंकि आज की इंसान की requirement ही वही है और जैसी requirement होती है उसके अनुसार ही अगर चला जाए तब ही व्यक्ति स्वस्त रह सकता है, प्रतन रह सकता है तो आप जो भी खापी रहे हैं वो आप खाए पिए जैसे भी आप competition जहां भी जिस field में आपके कर रहे हैं जो भी आपका field है वो करें लेकिन साथ में ये साथना भी आप करें जिससे कि आपके blood में, आपके mind में, आपके glands में जो भी imbalance हो रहा है वो आपका खात्म हो balance हो तो आपको मन में, विचार में, आपके ये blood pressure में जाए आपका low है, जाए आपका high है उसमें एक संतुलंता आए और आप पूरी तरह से ठीक रहें आप देखें आपको blood pressure होता है जाए आपको low है या high है सिर में दर्द रहता है कंदों में, गर्दन में दर्द रहता है शरीर में दर्द रहता है कमजोरी रहती है, नींद नहीं आती है कहने को एक बिमारी का नाम तरह एक है blood pressure लेकिन इसके effects कितने सारे है चुर्चुड़ापन रहता है, गुसा रहता है यानि कि आपके रिष्टों पर भी फरक पड़ता है आपके शरीर पर तो असर हो ही रहा है इसका भूग नहीं लगती है तो शरीर के असर के साथ साथ आपके मन पर असर हो रहा है आप जो भी काम कर रहे हो चाहिए आप ग्रैनी हो और चाहिए आप काम कर रहे हो तो वो काम आप नहीं कर पाते हो, क्योंकि वीक्नेस इतनी रहती है, चिरचड़ापन इतना रहता है, तो आप वो कार्य कर नहीं पाते हो, नीन नहीं आती है, तो नहीं पाते हो ठीक से, हर समय सिर्भनाया रहता है, गुस्से में रहते हो, तो उसका असर आपके, चाहिए आप यह पूछते होना कि क्या हो गए बीपी हाई हुरा गुश्टा करें चले जा रहा है जो तो यह कहां पे ऐसे करें ही नहीं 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 है ये कहाँ कर एक खिक्त पर ही है कि इनकाभीक भीपी हाई सब नहीं हैं यह रखतांज तो इस कोने सब्यक्ति एक जम सबीन barn कुstillरृत दिवर्य फ्रफें कि रखते हुए हैं तो एक बिमारी एक है BP की, blood pressure high की या low की, लेकिन इसका effect हमारे काम पर, हमारे शरीर पर, हमारे relations पर सब पर पड़ता है, दीरे दीरे हमारे और organs पर भी पड़ना शुरू हो जाता है, शुरू में तो नहीं होता है, लेकिन दीरे दीरे हमारे और भी organs खराब होने शुरू हो जा करते हैं, लेकिन ये जो साथना अब आप करने जा रहे हो, इस साथना को ये नहीं है कि जिनका BP high रह रहा है या इनकी जिनका BP low है, वो ही साथना को कर सकते हैं, क्योंकि कई बार ये देखा गया है, कि आज का जैसा आप सब को मालूम है, किसी का भी रोटीन ऐसा नहीं है कि वो सनाव से घिरावना हो, आज एक ग्रहनी भी है, उसका वो भी कोई काम नहीं करती है, लेकिन उसको भी टेंशन है, आज माई नहीं आई है, आज बच्चे खान खा करने गए हैं, आज वो उसने ये बोल दिया है, उसने ये कह दिया, उसने वो कर दिया, यानिकि उसका भी जीवन तनाव से भरा हुआ है और जब तनाव से घिरावा जिन्दगी होती है तो ये चीजें इफेक्ट उनके भी रहते हैं एक मन में जब शांती नहीं होती है तो ये इफेक्ट उनके भी आ जाते हैं तो आपको blood pressure low है या high है या blood pressure नहीं भी है तो भी आप इस साथना को कर सकते हैं जिससे कि आपकी शरीर में आपके glands में एक balancing रहे एक control में रहे क्योंकि balancing तो हर जगह जब आपको बताया हर जगह जरूरी है और जितना आपके glands आपके organs आपके विचार balance रहेंगे उतनी ही सब में ताज़गी रहेगी स्पूर्टी रहेगी और ये आप समझ सकते हैं कि हमारे शरीर में हमारे विचारों में जितनी ज़्यादा तरोकाज़गी रहे इन में जितनी ज़्यादा शक्ती रहे उतना ही आप अच्छा कार्या कर सकते हो अपने जीवन में आप सपलता प्राप्त कर सकते हो साधना को आपने रोज करना है एक दिन करोगे तो सही है नहीं सोचोगी आपका ब्लेड प्रेशर नॉर्मल हो गया आपकी ग्लेंड स्टिक से काम करते लगेगी जैसे आप योगा करते हो रोज करते हो तभी फायदा पहुचता है ना जिम जाते हो रोज जिम जाओगे तभी फायदा होगा यह तो है नहीं कि महीने में एक बार जिम चले गए तो पतले हो जाओगे वो फायदा करेगा कोई भी कार्य से पूरा लाप्राप करने के लिए आपको उसको रोज करना पड़ता है ऐसे ही ये meditation भी है कि आपने रोज करनी होगी क्योंकि ये एक ऐसी बिमारी नहीं कहा जाएगा महामारी है कि ये आपको ना आए अगर है तो उससे आप को मुक्ते मिल जाए अगर ये चाहते हो कि आपको ये बिमारी ना हो इसे परिशानी ना हो तो भी आप उसको कर सकते हो कि आपको परिशानी आगे ना हो दावाई या ना खानी पड़ें क्योंकि ये एक ऐसी महामारी है कि जब तक आपकी एक बार हो गया तो आपको हमेशा के लिए इसको खाना पड़ता है और दीरे-दीरे जैसे शुरू आतो होती है 0.55 mg से दीरे-दीरे वो बॉड़िस की हेब चलोती चली जाती है तो यह यह mg भी बढ़ती चली जाती है जिनको रह चुका है वो तो जानते ही होगे दीरे-दीरे फिर यह असर ब मुल दियावाज जीवन है उसको आप अच्छी तरह से पून रूप से बोख सकें वैस तो और कोई नियम इसमें है नहीं बस रोजी करने का नियम है इसको भी आप कहीं भी कर सकते हो किसी भी समय कर सकते हो और कितनी भी बार कर सकते हो लेकिन कंपन सरी के अब एक बार है कि 24 गंटे में एक बार इसको कर लें किसी भी टाइम करें ऐसा नहीं है एक से ज़्यादा करोगे तो नुकसान नहीं है क्योंकि साथना है दवाईयों का तो डोज फिक्स होती है कि इतनी ही लेनी है उससे जादा नहीं लेनी है उससे जादा लोग तो नुकसान करेगी लेकिन meditations एक से ज़्यादा आप करते हो तो नुकसान नहीं होता है फाइदा ही होता है लेकिन हाँ फिर भी ये होता है कि कितनी बार संकर्प साथना है वो आपको कहा जाता है दिन में दो बार कंपल सरी है धनवद्य कहा जाता है केवल एक ही बार करें ऐसे ही ये भी साथना जो है है तो उनको मालूम ही है कि पूरी तरह से वो पुस्थ है उनका पैपी नॉर्मण हो चुका है जिसका है उनका भी नॉर्मल रहे नहीं है यहां बैट हुआ हो यह कर रहे हो यहां इसा पर कर रहे हो और आपका नॉर्मल रहे बिश् enormous grammat